आज का हमारा वीडियो है कि दिसंबर में मेरे plant कैसे चल रहे हैं और उनकी केयर कैसे करनी चाहिए दिसंबर में। तो ये है मेरा पिटूनिया का जो कि अपने आप सीड से ग्रो हो गया था, जिस पे काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। उसके बाद ये है मेरा कोलियस, जो कि मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। उससे पहले मैंने यहाँ कुछ plant हैंग किए हुए थे और जो कि मेरा ये स्पाइडर plant है, कई काफ़ी पुराना plant है मेरा, इसी बास्केट में लगा हुआ है। उसके बाद ये अजवाइन का plant मेरा ख़राब हो गया है तो इसको निकाल के मुझे थोड़ा इसमें कटिंग्स लगानी है और और ये है मेरा कोलियस, जो कि मेरे पास कई कलर्स हैं कोलियस के, जो मैंने कटिंग से लगाए हुए हैं। तो कोलियस अगर आप चाहते हो कि आपके गार्डन में बना रहे तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप उनको छोटे छोटे पॉट्स में उनकी कटिंग लगाते रहिए। और जब भी आप कोलियस की कटिंग लगाते हैं तो सबसे पहले उसको छोटे पॉट में लगाइए, फिर चाहे उसे आप बड़े पॉट में शिफ्ट करते हो तो फिर हमारा कोलियस अच्छे से लग जाता है। और हम अगर डायरेक्ट बड़े पॉट में लगाते हैं तो हमारा कोलियस की कटिंग उतनी नहीं लगती है, क्योंकि उसमें ये कोलियस जब भी ख़राब होता है तो ओवर वाटरिंग से ख़राब होता है। तो कोलियस में हमें पानी की का ज़्यादा ध्यान रखना होता है, इसलिए जब भी आप कटिंग लगाएँ तो आप छोटे पॉट में ही कटिंग लगाएँ। तो इधर मैंने कोलियस बहुत सारा लगा रखा है और इसकी मैं केयर कैसे करती हूँ फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरे पास कई कलर्स हैं कोलियस के और मैंने छोटे छोटे पॉट्स और कई तरीके के पॉट्स में इनको लगा के रखा है। दूर से मैं आपको दिखाती हूँ, ये एरिया है जहाँ पर गर्मियों में भी बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती है और ना ही सर्दियों में, लेकिन ब्राइट लाइट बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे मैं अपना हमेशा परमानेंट मेरा कोलियस शिफ्ट रहता है। उसके बाद ये मेरे पास plant है ये मेरा अमरूद का plant है जो कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ करने लगा है। ये मेरे दो पॉट में लगे हुए हैं और ये मेरा अमरूद पे अमरूद भी लग रहे हैं। तो ये भी बहुत अच्छा मेरा plant चल रहा है और ये मेरा सिंगोनियम का plant है जो कि काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ चल रही है। और इधर भी मैंने बहुत सारे plant लगाए हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहे हैं। तो ये मेरा कोलियस मैंने एक देखो यहाँ भी छोटे से पॉट में मैंने लगा दिया है और ये वाइट मनी plant भी यहीं पे लगा है। एक तरीका और होता है कि plant को जब हम पास पास रखते हैं तो हमारे plant काफ़ी अच्छे चलते हैं। और उसके बाद ये मैंने करेले दो दो पॉट्स में लगाए हुए थे जिस पे मैं कई बार हार्वेस्टिंग कर चुकी हूँ। फिर से हार्वेस्टिंग करने के लिए ये करेले फिर से रेडी हैं। और यहाँ मैंने टमाटर के plant लगाए हुए हैं जो कि अब ये फ्रूटिंग पर भी आ गए हैं, इन पर फ्रूट्स लगना स्टार्ट हो गए हैं। और ये मेरा इंसुलिन का plant है जो कि मैंने कटिंग से लगाया था, इसका मदर plant है मेरे पास जो कि मैं नर्सरी से लेकर के आई थी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और इधर मेरा ये चीकू का plant है जो कि काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ है। ये मैंने अभी सिक्स मंथ पहले ही चीकू का plant लगाया है जिसकी काफ़ी अच्छी ग्रोथ होना स्टार्ट हो गई है।
और इसके बाद मैं आपको बता दूँ, ये है मेरा तुलसी का plant जो मैं आपको दिखाती हूँ। ये तीन साल से मेरा तीन साल पुराना plant है जो कि काफ़ी है मतलब काफ़ी अच्छा plant हो गया है मेरा। इसकी हमें कैसे केयर करनी है सर्दियों में, ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये है मेरा मनी plant जो कि बहुत ही अच्छी इसकी ग्रोथ है। अभी सर्दियाँ स्टार्ट हैं, फिर भी काफ़ी अच्छा मनी plant मेरा चल रहा है। इधर भी मेरा लगा हुआ है तो मेरे पास बहुत सारा मनी plant है। तो मनी plant पर सूखी पत्तियाँ आप बिल्कुल भी लगी ना रहने दें। जो भी आपको अगर सूखी पत्तियाँ दिखती हैं, इनके कई कारण होते हैं plant की पत्तियाँ सूखने का। तो किसी कई कारणों से इनकी पत्तियाँ सूख जाती हैं। तो कुछ तो पुरानी पत्तियाँ होने से नेचुरल है कि उनकी पत्तियों का गिरना पीली होकर के ही वो गिर जाती हैं। तो मनी plant पर तो बिल्कुल भी पीली पत्तियाँ नहीं लगे रहने देना है, क्योंकि वो plant को बिल्कुल सुंदर मतलब अच्छा नहीं लगता है। अगर उस किसी भी plant पे पत्तियाँ पीली लगी होती हैं तो मुझे जो भी पत्तियाँ दिखती हैं मैं उनको हटा देती हूँ। तो सर्दियों में भी मनी plant की काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। इधर मैंने सिंगोनियम की कटिंग्स लगा रखी है, बहुत छोटा सा पॉट है, पॉट क्या मतलब बेस्ट पड़ा था उसमें मैंने लगा दिया है। तो चलिए अब मैं आपको अपने plant दिखाती हूँ छत पर। और ये है मेरा बोगनविला का plant जो कि इस पर फ्लावरिंग काफ़ी स्टार्ट हो गई। इसको भी मैंने कटिंग से लगाया था और मुझे ऐसा लगता है कि जब हम plant कटिंग से लगाते हैं तो उन plant के ख़राब होने के चांसेस बहुत कम होते हैं अगर वो लग जाते हैं तो। और नर्सरी से हम plant लेकर के आते हैं और उनको हम पॉट्स देते हैं तो plant हमारे ज़्यादा ख़राब होते हैं। तो मैं कटिंग्स लगाती रहती हूँ। और ये मैं स्पाइडर plant जो कि बहुत छोटे छोटे पॉट्स में लगाती हूँ तो कई जगह मेरे गार्डन में मिल जाएगा। मुझे जो भी कोई छोटा पॉट या वेस्ट पड़ा दिखता है उसमें मैं ये लगा देती हूँ। और इस पर येलो कलर का फ्लावर बहुत ही सुंदर लग रहा है। वैसे इस टाइम अभी गुड़हल पर फ्लावरिंग कम होती है सर्दियों में। और उसके बाद मैं आपको ये दिखाती हूँ क्लंचों के plant हैं जो कि मेरे पिछली साल के ही हैं। इन पे भी अब फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो रही है। बहुत ही मैंने पिछली साल जो लगाए थे, अभी कोई नई कटिंग इनकी नहीं लगाई है। तो अभी इस टाइम आप कटिंग लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी उन पर फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद मैंने पौचलाका और मॉस रोज को ऐसी जगह सब शिफ्ट किया है जहाँ पर धूप नहीं आती और वैसे भी मेरी छत पर धूप कम आती है तो मैं विंटर प्लांट्स कम लगाऊँगी। वो मेरा अनानास का plant था। उसके बाद मैंने ये मॉस रोज को कट करके साइड में शिफ्ट कर दिया है क्योंकि अभी इन पर फ्लावरिंग बिल्कुल नहीं हो रही है। और ये गुलदावदी का plant है जो कि मेरे पिछली साल का है और इन पे भी काफ़ी ज़्यादा कलियाँ बन रही हैं और इसमें से मैंने बहुत सारी कटिंग्स भी लगा रखी थी। और उसके बाद ये मेरा एरिका पाम और इधर मैंने छोटे छोटे पॉट्स में मैं कोलियस लगा के इनको बड़े पॉट में रख देती हूँ। इससे हमें पानी भी कम लगाना पड़ता है और हमारा plant काफ़ी अच्छी ग्रोथ करता है। मैं आपको दिखाऊँगी कितने छोटे से पॉट में मैंने लगाया हुआ है कोलियस और इसको मैंने बड़े पॉट में रख दिया है और लगभग ये मेरा वन मंथ पुराना कटिंग है जो मैंने वन मंथ पहले लगाया था और जो काफ़ी अच्छी इसमें ग्रोथ हो, चल रही है। तो इस तरीके से हम अगर छोटे छोटे पॉट्स में लगा के बड़े पॉट्स में रखते हैं तो उसका एक बेनिफिट है कि हमारे जो बड़े plant होते हैं उनमें पानी हमें कम लगाना पड़ता है और छोटे प्लांटर में भी पानी कम लगाना पड़ता है। तो इस तरीके से भी आप अपने plant रख सकते हैं और ये देखो इसमें भी मैंने लगाया हुआ है। तो ये भी देखो कितने छोटे पॉट में मैंने, ये सब मैंने कटिंग एक महीने पहले लगाई थी जिनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। और इधर मेरा ये बहुत पुराना plant है तो इसको मुझे कट करके इसमें से कटिंग्स लगा लूँगी और निका, इसको कट कर दूँगी तो फिर जो न्यू ग्रोथ होगी तो उनकी पत्तियाँ काफ़ी बड़ी होंगी। तो इस तरीके से चल रहे हैं मेरे plant. और क्या आपको कैसा लगा मेरा December garden overview? बालकनी पर मेरे कुछ विंटर प्लांट्स लगे हुए हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। और छत पर धूप कम आने की वजह से मैं ज़्यादा विंटर प्लांट्स नहीं लगाती हूँ। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, happy gardening.